नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. नवरात्र चल रहा है और 20 अक्टूबर मंगलवार के दिन मां कुष्मांडा की आराधना की जाएगी। मां कुष्मांडा की आराधना अगर हम विशेष वस्तु से उनको प्रसन्न तो करते हैं, लेकिन कुछ विशेष उपाय कर लें तो माँ हमें शत्रु मुक्ति भी दिलाती हैं शत्रुओं से, और साथ ही आपकी जो मनचाही मनोकामना है वो भी पूरी करती हैं। आज हम आपको लौंग के विशेष उपाय के बारे में बताएंगे, जो आप अगर इस चौथे नवरात्रा के दिन कर लेते हैं तो आपके जीवन के हर कष्ट मिट जाएंगे, हर बाधाएं समाप्त हो जाएगी और शत्रु विरोधी आपके समाप्त हो जाएंगे, साथ ही मनचाही मनोकामना भी पूरी होगी। तो आज हम आपको बताएंगे लौंग का विशेष प्रयोग से कैसे आप अपने सोए हुए भाग्य को जगा सकते हैं। आपकी कैसी भी मनोकामना हो, आप चाहते हैं जीवन में सुख बढ़े, आप चाहते हैं एक अच्छी जॉब मिले, आपका घर परिवार अच्छा से चले, आपके जीवन में मांगलिक कार्य हो, अपना घर हो, अपना वाहन हो, लग्जरी लाइफ जीना चाहते हैं, जो भी चाहते हैं। देखिए, रातों रात राजा होते आपने बहुत लोगों को देखा होगा। तो ये है मनोकामना पूर्ण करने का विशेष उपाय, क्योंकि अगर दिल से आप दुआ मांगते हैं तो वो कबूल हो ही जाती है। तो लौंग के प्रयोग से कैसे अपने भाग्य को आप बदल सकते हैं। सबसे पहली बात, आपको 27 लौंग लेने हैं, बिल्कुल साबुत। अब लाल धागा के सहारे हर एक लौंग को या मौली धागा के सहारे गूंथ कर या बांध बांध कर हर एक लौंग में आप एक माला बनाइए। जब आप लौंग गूंथ रहे होंगे उस समय मंत्र बोलिएगा, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। मंत्र का जप करते रहें, क्योंकि मां कुष्मांडा बुध संबंधी पीड़ाओं से भी मुक्ति दिलाती हैं। आपका बुध यानी बुद्धि, आपका ज्ञान, आपके, आपका दिमाग, आपका स्किन, आपका जो चेहरे पर एक आभा होती है उसके कारक हैं। अब जब ये सभी चीज़ें बेहतर होगी, अंदर से कॉन्फिडेंस रहेगा, तो शत्रु विरोधी चाहकर भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। तो इन माला को आप गूंथ कर, अ, माला बना लें इ-, इन लौंग को, और फिर माँ, अगर आप पुरुष हैं तो माँ के चरणों में रख दें, आप महिला हैं तो माता रानी को ये लौंग की माला पहना दें। इसके बाद इसको सुरक्षित रखिएगा, इसको विसर्जन नहीं करना है। एक साल तक सुरक्षित बनाए रखें, अगले साल विसर्जन कर दीजिएगा मिट्टी में या दबा दीजिएगा, लेकिन पूरे एक साल सुरक्षित रखिए। आपके जीवन से बड़े से बड़े संकट हटेंगे और आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी। अपनी मनोकामना बार-बार उनसे दोहराइए। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।